हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। आज के इस खास वीडियो में आपको नैनीताल की हसीन वादियों के सैर कराने के साथ साथ नैनीताल टूर की संपूर्ण जानकारी भी शेयर करूंगा। तो आप भी नैनीताल घूमने की प्लानिंग कर रहे हैं तो ये वीडियो आपको बहुत हेल्प करेगा। इस वीडियो में बात करेंगे नैनीताल तक कैसे पहुंचेंगे, यहाँ पर होटल कहाँ लेना चाहिए, नैनीताल घूमने का क्या तरीका रहता है, खाने पीने का क्या व्यवस्था रहता है और वीडियो के लास्ट में बात करेंगे संपूर्ण बजट की। तो दोस्तों, नैनीताल टूर की संपूर्ण ए टू जेड जानकारी के लिए वीडियो के लास्ट तक बने रहिए। हम इसमें आपको हर छोटी बड़ी जानकारी देने की पूरी कोशिश करेंगे। नैनीताल उत्तराखंड का बहुत ही फेमस हिल स्टेशन है, जो अपने खूबसूरत मौसम और प्यारे प्यारे वादियों के लिए ज्यादा फेमस है। यहाँ पर आपको झीलें, पार्क, मंदिर, जू और खूबसूरत नज़ारे के साथ साथ बहुत कुछ मिलेगा। तभी पूरे साल लाखों लोग यहाँ पे अपना प्यारा टाइम स्पेंड करने आते हैं। तो चलिए शुरू से शुरू करते हैं, आप नैनीताल तक कैसे पहुँचेंगे। दोस्तों, यहाँ तक आने का सबसे सस्ता और अच्छा तरीका रहता है ट्रेन का। आपको लगभग हर प्रमुख शहर से आपको डायरेक्ट ट्रेन मिल जाएगी। यहाँ का नियरेस्ट रेलवे स्टेशन काठगोदाम है। फिर काठगोदाम रेलवे स्टेशन से बस, टैक्सी, ऑटो और स्कूटी के माध्यम से आप नैनीताल तक पहुंच सकते हैं, जो कि काठगोदाम से नैनीताल की दूरी 35 किलोमीटर की सफर रहती है और बस आपको काठगोदाम रेलवे स्टेशन के बाहर मेन रोड से मिल जाती है। इस 35 किलोमीटर दूरी के लिए आपसे 60 से 70 रुपए तक चार्ज कर सकते हैं। और अगर आप शेयरिंग टैक्सी से जाना चाहते हैं तो आपको टैक्सी वाले 100 से 120 रुपए तक चार्ज कर सकते हैं। अगर आप प्राइवेट टैक्सी करके जाना चाहते हैं तो आपको वन साइड के 1200 तक के चार्ज कर सकते हैं, या अगर आप चाहे तो पूरे टूर के लिए भी कार बुक कर सकते हैं। इसमें आपसे 4000 से 5000 तक का चार्ज करते हैं। सभी प्लेसेस पर घुमाने और एक नाइट स्टे करने के बाद आपको वहीं पे ड्रॉप कर देंगे। होटल के चार्जेस आपको अलग से देने होते हैं। वहीं आप स्कूटी और बाइक से जाना चाहते हैं, काठगोदाम रेलवे स्टेशन के बाहर से मेन रोड के पास ही आपको बहुत से ऑफिस मिल जाएंगे, जहां से आप रेंटल बाइक और स्कूटी ले सकते हैं। स्कूटी की रेट की बात करें तो पाँच से छह सौ रुपये पर डे का चार्ज किया जाएगा और बाइक की बात करें तो आठ सौ से एक हजार तक के चार्ज किया जाएगा। आपके पास में डीएल होना जरूरी है, साथ ही साथ आपके पास में आधार कार्ड भी होना चाहिए। या आप चाहें तो टैक्सी या बस से आप नैनीताल पहुंच जाए और वहां से स्कूटी या बाइक हायर कर सकते हैं। मॉल रोड पे आपको बहुत से शॉप्स मिल जाएंगे, जहां से आप आराम से बाइक या स्कूटी ले सकते हैं। और दोस्तों, नैनीताल तक आप अपना कार से आना चाहते हैं तो ये भी अच्छा ऑप्शन रहता है, क्योंकि आपको पार्किंग की फैसिलिटी मिल जाती है। जब आप नैनीताल में एंट्री करते हैं तो सबसे पहले पड़ता है बस स्टैंड। इस प्लेस को तल्लीताल बोलते हैं। अब आप दो किलोमीटर मॉल रोड को पार करके आ जाएंगे मल्लीताल में। यहीं पर पार्किंग स्टैंड बना हुआ है, आप अपनी पार्क को यहीं पे पार्क कर सकते हैं। यहाँ पे आपसे पार्किंग चार्ज एक सौ अठारह रुपए का लिया जाता है। तो चलिए, बहुत ही प्यारा और शानदार सफर पूरा करके अब हम लोग पहुंच चुके हैं नैनीताल। नैनीताल पहुंचते ही आपको सामने ही नैनी झील आपके स्वागत में हाजिर है। इसके बहुत ही खूबसूरत और शानदार नजारा देखकर आपके अंदर एक्साइटमेंट भर देगा। तो चलिए, नैनीताल पहुंचने के बाद में अब हम लोग बात करते हैं होटल कहाँ पे लेना चाहिए। दोस्तों, ऐसे तो नैनीताल में आप कहीं पर भी होटल ले सकते हैं, लेकिन मॉल रोड पर होटल लेना अच्छा ऑप्शन रहता है, क्योंकि सामने में ही लेक है और सभी प्लेसेस पास में ही पड़ते हैं। दोस्तों मॉल रोड पे होटल थोड़े से कॉस्टली रहते हैं, लेकिन आप मॉल रोड से अंदर गली में होटल लेते हैं तो आपको यहाँ पे बहुत अच्छे और बजट होटल भी मिल जाएंगे। इस गली के अंदर भी बहुत अच्छे अच्छे होटल बने हैं, अपने हिसाब से कोई भी होटल ले सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे होटल्स के रेट पंद्रह सौ से स्टार्ट हो जाते हैं। तो चलिए अब अच्छा सा होटल लेने के बाद हम लोग थोड़ी देर आराम करेंगे और चलेंगे घूमने के लिए। तो चलिए अब हम लोग जानते हैं नैनीताल में घूमने का सही तरीका क्या रहता है और हम लोग कहाँ कहाँ घूम सकते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम लोग चलेंगे नैनीताल जू में घूमने के लिए। इसका रास्ता मॉल रोड से ही जाता है। दोस्तों जू में आपसे सौ रुपए का एंट्री टिकट लिया जाता है और साथ ही साथ थर्सडे का जू बंद रहता है। नैनीताल में ये बहुत ही खूबसूरत और शानदार जू बना हुआ है। यहाँ पर आप शेर, चीता, हिरन, भालू, लोमड़ी और भी बहुत से जीव जंतु को देख सकते हैं। दोस्तों जू से आपके नैनीताल के नज़ारे बहुत ही खूबसूरत लगते हैं, तो आप यहाँ पे घूमने जरूर आइए। दोस्तों यहाँ पर एक से दो घंटे घूमने के बाद हम लोग स्नो व्यू पॉइंट और लेक व्यू पॉइंट पर घूमने के लिए।
चलेंगे।
दोस्तों ये सभी पॉइंट काफी ऊंचे पर स्थित है। यहाँ तक आप कार, रोपवे या स्कूटी से जा सकते हैं। आपको मॉल रोड से ही कार मिल जाती है। कार में आपको अढ़ाई सौ से तीन सौ रूपए पर पर्सन चार्ज किया जाएगा और अगर आप रोपवे से जाना चाहते हैं तो आपको चार सौ रूपए तक देने पड़ सकते हैं। दोस्तों कार वाले आपको पाँच से छह पॉइंट घुमाने के बाद आपको फिर से यहीं पे ड्रॉप कर देंगे। और दोस्तों अगर आप रोपवे से जाते हैं तो आपको स्नो व्यू पॉइंट और एडवेंचर पार्क ही घूम सकते हैं और कार से जाते हैं तो आपको पाँच से छह पॉइंट को कवर कर लेंगे। आप एडवेंचर पार्क में बहुत से एक्टिविटीज और साथ ही साथ गेम को भी एंजॉय कर सकते हैं। यहाँ से आप हिमालय रेंज को बहुत ही अच्छे तरह से देख सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ से भी नैनीताल के नज़ारे बहुत ही प्यारे लगते हैं। दो से तीन घंटे घूमने के बाद हम लोग फिर से नीचे वापस आ जाएंगे और अब हम लोग चलेंगे नैनीताल की सबसे फेमस नैनी लेक में बोटिंग करने के लिए। दोस्तों यहाँ पे पाँच से छह बोटिंग पॉइंट है, आप कहीं से भी बोट ले सकते हैं। यहाँ पर दो तरीके के रेट रहते हैं, एक तीन सौ बीस रूपए और दूसरा चार सौ बीस रूपए का रहता है। तीन सौ बीस में आप आधा राउंड कर सकते हैं और वहीं चार सौ बीस रूपए में नैनी लेक का फुल राउंड करने को मिलता है। दोस्तों इस बोट में तीन पर्सन तक बैठ सकते हैं। यहाँ पर बोटिंग का एक्सपीरियंस काफी खास रहता है। चारों ओर से पहाड़ों से घिरी इस लेक के नज़ारे देखते ही बनते हैं। बोटिंग में एंजॉय करने से आपको नैनी ट्रिप की चार चांद लग जाते हैं। तो अगर आप नैनीताल आ रहे हैं तो प्यारे से नैनी लेक में बोटिंग का मजा जरूर लीजिए। यहाँ पर अच्छे से एंजॉय करने के बाद हम लोग चलेंगे अब नैना देवी मंदिर में दर्शन करने, जो नैनी लेक के एकदम किनारे पे स्थित है। ये मंदिर बहुत प्राचीन और भव्य बना हुआ है। मंदिर में प्रवेश कर आप हनुमान जी का दर्शन कर सकते हैं। सामने ही महादेव भी विराजमान है। महादेव जी के दर्शन करने के बाद आप अंदर मंदिर में जाके माता नैना देवी का भी दर्शन कर सकते हैं। दोस्तों इसके बाद यहाँ पे और भी देवी देवताएं हैं जिनके आप दर्शन कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे शाम में आरती का आयोजन किया जाता है। आरती में शामिल होने के लिए बहुत बड़ी संख्या में भीड़ इकट्ठी होती है, तो आप यहाँ पे शाम में आरती में भी शामिल हो सकते हैं। मंदिर के पास में ही बहुत ही प्यारा Gurudwara बना हुआ है, आप यहाँ पर भी जाके माथा टेक सकते हैं। यहाँ पर भी आप आशीर्वाद प्राप्त कर सकते हैं। यहाँ पर आपको बहुत ही शांति और सुकून मिलेगा। साथ ही साथ यहाँ पे Gurudwara पार्किंग स्टैंड के सामने Jama masjid भी बनी हुई है। ये भी एक प्यारा सा धार्मिक स्थान है, अगर आप चाहे तो यहाँ पर भी जा सकते हैं।
इन प्लेसेस के अलावा मॉल रोड पे दो Church बने हुए हैं। अगर आप Church में जाकर प्रेयर करना चाहते हैं तो जा सकते हैं। दोस्तों, नैना देवी मंदिर और Gurudwara के आसपास बहुत ही प्यारा मार्केट बना हुआ है, इसे बोतिया मार्केट कहते हैं। यहाँ पर आप कपड़ों की बहुत ही अच्छे तरीके की शॉपिंग कर सकते हैं। यहाँ पे आप गर्म कपड़े बहुत ही अच्छे और सही रेट में मिलते हैं। दोस्तों, शाम को आप मॉल रोड पे जरूर घूमिए। शाम को मॉल रोड पे घूमने का आपका एक्सपीरियंस बहुत ही खास रहता है। मॉल रोड पे आप गर्मा गर्म कॉफी एंजॉय करिए, साथ ही साथ यहाँ के फेमस मोमोज को जरूर ट्राई कीजिए। अगर आप कुछ शॉपिंग करना चाहते हैं तो यहाँ पे शॉपिंग भी कर सकते हैं। तो चलिए अब हम लोग बात करते हैं खाने पीने की। तो दोस्तों, नैना देवी मंदिर के पास में या मॉल रोड के पास में आपको बहुत ही अच्छे और वीआईपी रेस्टोरेंट मिल जाएंगे। यहाँ पे हर तरीके का vegetarian, non vegetarian food try कर सकते हैं। यहाँ पर थाली रेट की बात करें तो डेढ़ सौ से दो सौ रुपए में आपको थाली भोजन मिल जाएगा। वहीं आप चाहें तो अलग अलग फूड को भी ट्राई कर सकते हैं। खाने पीने की आपको यहाँ पे कोई भी कमी नहीं मिलेगी। इन प्लेसेस को घूमने के बाद में रात में हम लोग होटल पे अपने आराम करेंगे और अगली सुबह हम लोग चलेंगे नैनीताल की बहुत ही फेमस Kainchi Dham बाबा नीम कॉलोनी के मंदिर में दर्शन करने। ये प्यारा सा मंदिर नैनीताल से लगभग 18 किलोमीटर की दूरी पे स्थित है। बस स्टैंड से आपको शेयरिंग टैक्सी, प्राइवेट टैक्सी और बसेस मिल जाती है। साठ से सत्तर रुपए किराया देकर अब हम लोग पहुंच चुके हैं Kainchi Dham बाबा मंदिर के पास में। दोस्तों, इस मंदिर के दिव्य और अलौकिक शक्तियों के बारे में आप लोग जरूर सुना होगा। यहाँ पर दर्शन करने से आपको मनोकामना पूरी हो सकती है। तो दोस्तों, यहाँ पे घूमने के बाद हम लोग अब चलेंगे Bhimtal. Bhimtal में भी आप बोटिंग का मजा ले सकते हैं। ये भी अच्छा प्लेस है। यहाँ पर भीम जी का प्यारा सा मंदिर भी बना हुआ है। इस मंदिर में भी आप दर्शन कर सकते हैं। दोस्तों, Bhimtal अपनी एडवेंचर एक्टिविटी के लिए ज्यादा फेमस है। दोस्तों, यहाँ पर आप अलग अलग तरीके के एडवेंचर एक्टिविटी कर सकते हैं। यहाँ पर आप पैराग्लाइडिंग कर सकते हैं। टाइमिंग और डिस्टेंस के हिसाब से अलग अलग रेट रहते हैं। यहाँ से पास में ही नौकचिया ताल पड़ता है। यहाँ पर भी जाके आप बोटिंग का एंजॉय कर सकते हैं। इन प्लेसेस को कवर करने के बाद आप शाम को ट्रेन, बस या अपनी कार से घर के लिए वापसी कर सकते हैं। तो चलिए अब हम लोग बात करते हैं यहाँ पे आने का सबसे अच्छा टाइमिंग कौन सा रहता है। दोस्तों, आप दिसंबर, जनवरी, फरवरी में यहाँ पे एंजॉय करने आ सकते हैं। साथ ही साथ न्यू ईयर पे आपको यहाँ पे बहुत ही भीड़ भाड़ देखने को मिलेगा। वहीं आप गर्मियों की छुट्टी में आना चाहते हैं तो आप मई या जून में एंजॉय करने आ सकते हैं। मई और जून यहाँ का पीक सीजन रहता है। इस समय में भी आपको यहाँ पे बहुत ही भीड़ भाड़ रहती है। दोस्तों, अगर आप नैनीताल सुबह दस या ग्यारह बजे के करीब में आ जाते हैं तो आप नैनीताल में सभी प्लेसेस को कवर करने के बाद आप नाइट में स्टे करें और आप अगली मॉर्निंग में जाके और भी प्लेसेस को कवर कर सकते हैं और शाम को आप अपनी घर के लिए वापसी भी कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब हम लोग बात करते हैं सबसे जरूरी क्वेश्चन बजट की। कितने बजट में आप इस प्यारे से टूर को कवर कर सकते हैं। दोस्तों, मैं मान के चलता हूं कि आप दो या तीन लोग तो यहाँ पे घूमने आएंगे ही आएंगे, क्योंकि दो या तीन लोगों में आपको बजट डिवाइड हो जाएगा। दोस्तों, नैनीताल में आप सभी प्लेसेस को शेयरिंग टैक्सी या बस से कवर करते हैं। साथ ही साथ आप टू डेज और वन नाइट का प्लान बनाते हैं तो आप मान के चलिए कि तीन हजार से पैंतीस सौ पर पर्सन के बजट में आप नैनीताल के प्लेसेस को अच्छे से कवर कर सकते हैं। वहीं आप अगर नैनीताल अच्छे से घूमना चाहते हैं तो आप थ्री डेज टू नाइट का प्लान कर सकते हैं। इसमें आपका बजट चार हजार से पैंतालीस सौ में आप अच्छे से पूरे प्लेसेस को कवर कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने आपको नैनीताल की हर छोटी बड़ी जानकारी देने की पूरी कोशिश की है। अगर यहाँ पे आपको कोई भी क्वेश्चन छूट जाता है तो आप कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा और कहाँ से आप देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। साथ ही आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक देकर आप हमें मोटिवेट जरूर करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर आप पहली बार इस चैनल पे आए हैं तो ये चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे आपको हर अपडेट मिलती रहे। तो चलिए अगली वीडियो में मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत।